फ्रेंड्स, ये है Radial Tyre और ये है Normal tyre, जिसे हम लोग cross ply tyre, bias ply tyre या non radial tyre भी कहते हैं। आगे इस वीडियो में आपको इन दोनों ही टाइप के tyre के टेक्निकल डिफरेंस के बारे में बताने वाला हूं। रोड पे किस सिचुएशन में कौन सा tyre बेहतर होता है ये भी मैं आपको बताने वाला हूं। साथ ही आपको ये भी जानने को मिलेगा कि अलग अलग सिचुएशन में इनके क्या क्या एडवांटेजेस है, इनके क्या क्या डिसएडवांटेज है। और खास करके अभी बारिश के मौसम में अगर आप अपने bike के tyre को अपग्रेड करने की सोच रहे हो तो आपका कौन सा चुनना चाहिए, आपको रेडियल लगाना चाहिए या फिर नॉन रेडियल यानी कि नॉर्मल लगाना चाहिए। साथ ही किस तरह के bike में कौन सा tyre बेहतर होता है ये भी मैं आपको आगे इस वीडियो में बताने वाला हूं। कंप्लीट जानकारी मिलने वाली है। लेकिन हम लोग शुरुआत करते हैं कि आप कैसे पहचानोगे कि जो tyre है वो रेडियल है या फिर Normal tyre है। बहुत सिंपल है। जो Radial Tyre होता है, यहाँ पे आप इसके साइड वॉल में देखोगे तो बहुत सारे नंबर्स लिखे हुए होते हैं, लेटर्स लिखे हुए होते हैं। तो यहीं पे व्हील साइज से पहले आपको आर लिखा हुआ दिखाई देगा। ये आर रेडियल को रिप्रेजेंट करता है। अगर आर लिखा हुआ tyre के साइड वॉल में, आप समझ जाओ कि वो tyre रेडियल है। वैसे कुछ tyre में रेडियल लिखा हुआ भी होता है। अब मैं आपको इन दोनों ही tyre का जो कंस्ट्रक्शनल डिफरेंस है इसके बारे में बताता हूं। देखो, वैसे तो दोनों रबर का ही बना हुआ है, लेकिन मेन जो आपको डिफरेंस देखने को मिलता है वो इन tyre के अंदर का जो कंस्ट्रक्शन है इसमें देखने को मिलता है। जिस तरह से आप घर बनाते हो, पिलर ढालते हो, तो पिलर के अंदर में छड़ को डालते हो ताकि वो छड़ जो सीमेंट है, जो हमारी गिट्टी वगैरह है, उसे होल्ड करके रखे। इसी तरह से ये जो टायर्स होते हैं इनके अंदर में प्लाई कॉर्ड्स को डाला जाता है और सारा डिफरेंस प्लाई कॉर्ड्स का ही आता है। पहले मैं Radial Tyre का आपको बताना चाहूँगा कि Radial Tyre में देखो क्या होता है कि जो प्लाई कॉर्ड्स को डाला जाता है वो इन tyre का जो डायरेक्शन ऑफ रोटेशन है इसके perpendicular होता है। आसान लफ्जों में कहना हो कि इन tyre के जो प्लाई कॉर्ड्स होते हैं वो कुछ इस तरह से, आप देख लो, इस तरह से कंप्लीटली क्राउन से होकर साइड में साइड वॉल होता है तो इस तरह से अरेंज होते हैं इन Radial Tyres के प्लाई कॉर्ड्स। वहीं दूसरी तरफ अगर हम लोग बात करें Normal tyre का, Normal tyres के जो प्लाई कॉर्ड्स होते हैं वो criss cross, criss cross pattern में यहाँ पे इन्हें अरेंज किया जाता है। अब यहाँ पे आप फिर से इस tyre में वापस आ जाओ तो यहाँ पे चूंकि ये perpendicular होते हैं, लेकिन यहाँ पे डिफरेंस ये होता है कि Radial Tyre में एक तरफ जहाँ प्लाई कॉर्ड्स यहाँ से शुरू होकर, सेंटर से शुरू होकर आखिरी में पूरी इस तरह से आखिरी में साइड वॉल के एंड तक जाते हैं, लेकिन Radial Tyre में ये भी हो जाता है कि पर्टिकुलरली जो हमारा क्राउन एरिया है और जो शोल्डर है, ये tyre का शोल्डर जो क्राउन एरिया है, इसे ज़्यादा मजबूत करने के लिए इस तरह के tyre में अलग से steel belts का यूज किया जाता है। इसके अलावा यहाँ पे कैप प्लाईज को भी दिया जाता है, जिसके वजह से फ़ायदा ये हो जाता है कि जो हमारे Radial Tyre होते हैं उनका ये जो हमारा फ्रंट का जो क्राउन पोर्शन और जो साइड वॉल है, इनका जो मैकेनिकल स्ट्रेंथ है वो अलग-अलग हो जाता है। चूंकि यहाँ पे साइड में सिर्फ और सिर्फ प्लाई कोट्स होते हैं, इसलिए ये हो जाता है कि ये ज़्यादा flexible होते हैं अपने अरेंजमेंट के वजह से, ये कठोर, ये रिजिड नहीं होते। ये जो साइड वॉल वाला एरिया है, वहीं दूसरी तरफ steel belts वगैरह यूज करने से वजह से क्या होता है कि जो हमारा फ्रंट का एरिया है ये ज़्यादा स्टिफ होता है, ये ज़्यादा मजबूत होता है। ये तो कंस्ट्रक्शन होता है Radial Tyre का।
लेकिन दूसरी तरफ अगर हम लोग चले Normal tyre में, तो देखो Normal tyre में ये हो जाता है कि इनके अरेंजमेंट्स के वजह से शुरू से लेकर एंड तक, जी हाँ एंड तक, आप यहाँ पे आखिरी में देख लो जो हमारा साइड वॉल का एंड है, यहाँ से लेकर हम लोग धीरे धीरे अगर आगे बढ़ेंगे तो कंप्लीटली जो सर्कल लगा लो आप, यहाँ पे क्या होता है कि इन थ्रू आउट ये यूनिफॉर्मली स्ट्रेंथन होते हैं, यानी कि इनका जो मैकेनिकल स्ट्रेंथ होता है वो सेम होता है। जो आपका स्ट्रेंथ, जो मजबूती ये फ्रंट वाले क्रॉन एरिया का होता है, सेम वही मजबूती साइड में जो साइड वॉल होता है उसका भी होता है, जिसके वजह से जो Normal tyres होते हैं इनका जो साइड वॉल होता है वो फ्लेक्सिबल नहीं होता है, ये ज़्यादा स्टिफ होते हैं, ज़्यादा कठोर होते हैं। तो फ्रेंड्स आप इन दोनों ही टाइप के tyre का जो टेक्निकल डिफरेंस है वो तो समझ गए। अब मैं आपको इन टेक्निकल डिफरेंस की वजह से इनमें क्या एडवांटेजेस और क्या डिसएडवांटेजेस हो जाता है वो बता देता हूँ। पहले हम लोग बात करते हैं Radial Tyre की। तो Radial Tyre में सबसे पहले फ़ायदा ये देखने को मिलता है कि यहाँ पे चूंकि साइड वॉल जो होता है ये flexible होता है, ठीक है, आप देख भी रहे हो ये flexible होता है, ये बहुत ज़्यादा स्टिफ नहीं होता, जिससे फ़ायदा ये हो जाता है कि जब आप हाई स्पीड में चला रहे होते हो उस हाई स्पीड में ये जो हमारा साइड वॉल है वो स्लाइटली जो रोड का शॉक है उसे एब्जॉर्ब कर लेता है, जिसके वजह से आपको हाई स्पीड में स्मूथ राइडिंग इन Radial Tyres की वजह से मिलता है। साथ ही आपको बेहतर हैंडलिंग और बेहतर स्टेबिलिटी को भी देखने को मिल जाता है। यहाँ पे डिफरेंस ये भी हो जाता है, एक फ़ायदा मिल जाता है कि चूंकि इसका स्टिफनेस जो है ये अलग है, इसका अलग है, जिसके वजह से ये इंडिपेंडेंट होने की वजह से फ़ायदा ये हो जाता है कि रोड पे चलाते समय ये जो हमारा क्राउन एरिया है इसका रोड के सरफेस के साथ बेहतर ट्रैक्शन देखने को मिल जाता है, ये बेहतर कॉन्टैक्ट में रहता है। यहाँ पे आपको इन tyre का जो ट्रेड है वो देखने को मिल रहा है। तो डिफरेंस ये भी होता है कि इनका जो ट्रेड का पैटर्न होता है, जो डिज़ाइन होता है, वो जो Normal tyre है इनसे आपको अलग देखने को मिलता है। अब फ़ायदा ये हो जाता है कि ये जो ट्रेड का डिज़ाइन है इसके वजह से एक तरफ जहाँ ये ट्रेड, ये जो tyre है इसे अंदर से प्रोटेक्ट करके रखता है, इंटीरियर को प्रोटेक्ट करता है, इसके अलावा इन ट्रेड्स के वजह से भी रोड ग्रिप बहुत ही बेहतर मिल जाता है। साथ ही इन टायर्स के अंदर में चूंकि प्लाई कॉर्ड का जो कंस्ट्रक्शन होता है वो कुछ इस तरह से होता है, इस अरेंजमेंट में होता है, जिसके वजह से ये हवा को भी लंबे समय तक इन टायर्स के अंदर में मेंटेन करके रख पाता है। इन tyre का जो हवा आप देखोगे बहुत जल्दी आपको निकलता हुआ नहीं दिखाई देगा। साथ ही यहाँ पे जो बेड वायर्स का यूज़ किया जाता है ये tyre को रिम के साथ होल्ड करके रखता है। Radial Tyres का जो शोल्डर एरिया होता है वो नॉर्मल से ज़्यादा होता है, जिसके वजह से फ़ायदा ये हो जाता है कि इन टायर्स का एक तो वाइब्रेशन कम हो जाता है और साथ ही ये शोल्डर एरिया है इन टायर्स को डैमेज होने से भी बहुत हद तक बचा देता है। यहाँ पर जो स्पायरल लेयर्स को दिया गया है इनसे फ़ायदा ये हो जाता है कि ये जो tyre होती है ज़्यादा ड्यूरेबल होते हैं, ज़्यादा लंबे समय तक चलते हैं, इनका जो लाइफ है वो लॉन्ग होता है। लेकिन जो फ़ायदे हैं साथ साथ नुकसान भी बहुत सारे हैं। अब नुकसान क्या मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहली बात तो ये, चूँकि इनका जो साइड वॉल होता है, ये जो एरिया होता है ये स्टिफ नहीं होता, ये कठोर नहीं होता है, तो इन केस अगर आप कॉर्निंग वगैरह कर रहे हो वहाँ पे ये जो टायर्स का जो साइड वॉल है ये डैमेज होने का चांस ज़्यादा होता है। कई बार जो साइड वॉल है वो कट वगैरह जाते हैं। ये भी नुकसान देखने को मिलता है कि अगर इस तरह के tyre में हवा अगर कम होगा या हवा आप ज़्यादा रखोगे तो भी साइड वॉल के डैमेज होने का साथ ही tyre के पंक्चर होने का चांस जो है वो बढ़ जाता है। यहाँ पे चूंकि हार्डर ट्रेड्स को दिया गया है, जिसके वजह से हो सकता है कि रोड में चलाते समय आपको जो tyre है ये ज़्यादा नॉइजी फील हो, ज़्यादा नॉइज इन tyre से भी आता है। साथ ही यहाँ पे जो steel belts का यूज़ किया गया है, इनके वजह से अगर आप रफ रोड में चलाओगे तो रफ रोड में ये जो टायर्स होते हैं वो लेस कंफर्टेबल होते हैं, स्मूथ राइडिंग नहीं दे पाते और साथ ही ये जो Radial Tyres होते हैं इनका प्राइस भी एक्सपेंसिव होता है, ये महंगे होते हैं। चलिए अब मैं आपको जो Normal tyre है इनके एडवांटेजेस के बारे में बताता हूँ। सबसे पहले तो इंपॉर्टेंट बात ये निकल कर आता है कि भले ही जो Normal tyre होते हैं इनका जो साइड वॉल होता है, ये साइड वॉल भले ही आप मान लो कि स्टिफ होता है, कठोर होता है, लेकिन फ़ायदा ये हो जाता है कि इनका जो क्रिस क्रॉस पैटर्न है इसके वजह से ये जो साइड वॉल डैमेज होने का चांस है वो Radial Tyre के मुकाबले बहुत ही कम होता है। तो जो साइड वॉल है वो जल्दी ना डैमेज होते हैं, ना ही पंक्चर इस एरिया में होता है, ये फ़ायदा देखने को मिल जाता है। साथ ही जो हमारे Normal tyre होते हैं इनमें फ़ायदा ये भी हो जाता है कि ये जो हमारे रफ रोड से वहाँ पे आप चलाओगे तो ज़्यादा बेहतर स्टेबिलिटी वगैरह प्रोवाइड कर पाते हैं, जो राइडिंग है वो स्मूथ हो जाता है। साथ ही Normal tyre के कंस्ट्रक्शन के वजह से ये भी फ़ायदा हो जाता है कि इस तरह के tyre में अगर हवा कम हो तो हम बहुत आसानी से देख के भी बता पाते हैं कि हाँ tyre में हवा कम है, जबकि जो Radial Tyre है वहाँ पे चूंकि साइड वॉल है वो बहुत ज़्यादा चौड़ा नहीं होता है तो हमें एग्जैक्टली देख के नहीं मालूम चल पाता है कि tyre में हवा कम है या फिर ज़्यादा है। बहुत हाई स्पीड या रेसिंग को छोड़ दिया जाए तो नॉर्मल स्पीड में जो टायर्स होते हैं ये भी बेहतर ट्रैक्शन, बेहतर स्टेबिलिटी और बेहतर हैंडलिंग प्रोवाइड करा देते हैं। साथ ही जो Normal tyre होते हैं ये लेस एक्सपेंसिव होते हैं, रेडियल के मुकाबले ये सस्ते होते हैं। Normal tyre के डिसएडवांटेजेस की बात की जाए तो यहाँ पे हायर ट्रैक्शन के वजह से नुकसान ये हो जाता है कि इन तरह के tyre के जो ट्रेड्स होते हैं वो ज़्यादा जल्दी घिसने लगते हैं और ट्रेड्स को नुकसान ज़्यादा जल्दी होता है। साथ ही यहाँ पे रोलिंग रेजिस्टेंस भी ज़्यादा होता है, घूमते वक्त ये ज़्यादा रजिस्ट करते हैं, जिसके वजह से फ्यूल की इकोनॉमी भी इस तरह के tyre के वजह से Radial Tyre के मुकाबले थोड़ी कम हो जाती है। कॉर्नरिंग के वक्त रोल ओवर इफेक्ट के वजह से जो हमारे Normal tyres होते हैं इनका ट्रैक्शन लूज होने का खतरा होता है, तो कॉर्नरिंग बहुत ज़्यादा स्मूथ यहाँ पे देखने को नहीं मिलता as compare to radial tyre. साथ ही यहाँ पे बहुत हाई स्पीड में अगर आप चलाओगे तो यहाँ पे ट्रैक्शन लूज होने लगता है, रोड ग्रिप जो है वो बहुत बेहतर देखने को नहीं मिलता है। तो फ्रेंड्स इन दोनों ही tyre के फ़ायदे और नुकसान को तो आप समझ गए। अब बात करते हैं कि आपको क्या नॉर्मल को हटाकर रेडियल को लगाना चाहिए कि नहीं लगाना चाहिए। सिंपल सी बात तो ये है कि जो Radial Tyres होते हैं इन्हें बेसिकली उस तरह के बाइक्स वगैरह में यूज़ किया जाता है जो कि हाई स्पीड के लिए, बहुत ज़्यादा हाई स्पीड में राइडिंग के लिए जाने जाते हैं। लेकिन इन जनरल जो मीडियम साइज़ के इंजन होते हैं जहाँ पे टॉप स्पीड का बहुत ज़्यादा रिक्वायरमेंट नहीं होता है या बहुत ज़्यादा जो हेवी लोड वाले बाइक्स वगैरह भी होते हैं वहाँ के लिए जो Normal tyres होते हैं वो बेस्ट होते हैं। जो रेसिंग बाइक्स वगैरह होते हैं इस तरह के थीम के साथ बनाए जाते हैं, वहाँ पे Radial Tyre बेस्ट होते हैं। बेस्ट बात तो ये है खास करके बारिश के मौसम में कि भाई tyre कोई सा भी हो, जस्ट ये मेक श्योर कर लेना कि जो tyre के ट्रेड्स है वो बहुत ज़्यादा घिसे हुए नहीं हो, tyre के ट्रेड्स है वो सही कंडीशन में हो, जिससे क्या होगा कि दोनों में से कोई भी tyre आप यूज़ करोगे तो आपको बेहतर ग्रिप मिलने वाला, बेहतर ट्रैक्शन मिलने वाला है और स्किडिंग की वजह से जो हमारा एक्सीडेंट होने का चांस है वो बहुत हद तक कम हो जाएगा। तो उम्मीद है कि आज के इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आएगी। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर से कर दे। वीडियो के बारे में और चैनल के बारे में अपनी राय आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। इसके अलावा अगर आप चैनल पर नए हो या अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर से दबा दे। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching this video. Good bye.